आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो तो इस क्वेश्चन में हमको तीन capacitor गिवन है, उनके ऊपर हमको तीन capacitor की वैल्यू गिवन है और टोटल जो हमारा वोल्टेज है जो ईएमएफ से कनेक्टेड है वो गिवन है। तो पहला पार्ट है हमको इक्विवेलेंट capacitance निकालनी है। काफ़ी आसान है ये तो। तो इक्विवेलेंट capacitance मैं बहुत अलग कलर से कर देता हूँ कि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो ऊपर वाला पार्ट जिसको मैं ए बी बोल रहा हूँ, तो उसके अक्रॉस capacitance क्या होगी, C one C two upon C one plus C two. तो C one C two upon C one plus C two, क्योंकि सीरीज में एडेड है, तो three into six by nine, तो ये हो गया टू माइक्रोफैरेड। अब टू और फोर पैरेलल में एडेड है तो सिंपली सम हो जाएंगे, तो सी इक्विवेलेंट आ गया हमारा फोर प्लस टू जो कि हमारा सिक्स माइक्रोफैरेड। तो ये तो हो गया हमारा पहले पार्ट का सॉल्यूशन। अब है हमारा दूसरा पार्ट। दूसरा पार्ट दिया हुआ है कि हमको potential difference और चार्ज और हर capacitor पे बताना है। तो ईएमएफ, ईएमएफ जो कि सिक्स वोल्ट दी हुई है V, वो वी ए बी के बराबर होगी जो कि वी थ्री है। तो बस, तो हमको पहले थर्ड वी थ्री तो हमको पता लग गया, तो वी थ्री पता लग गया तो हम क्यू थ्री बता देंगे जो कि होगा C three V three. C दिया हुआ है हमको C three four into V three जो कि है सिक्स, तो ये हो गया ट्वेंटी फोर माइक्रोकूलम। तो अब हमको पता है कि जब हम सीरीज में होते हैं तो जो चार्ज होता है वो सेम होता है दोनों capacitors पे। तो Q one is equal to Q two is equal to Q होगा क्योंकि सीरीज में है दोनों। तो और जो V one plus V two होगा वो हमेशा we six volts के बराबर होगा, टोटल पोटेंशियल के बराबर, क्योंकि उसके पैरेलल में है। तो Q is equal to C V होता है तो V is equal to Q by C लिख सकते हैं। तो Q one by C one plus Q two by C two is equal to six. अब क्यू वन और क्यू टू को तो हम क्यू लिख देंगे और सी वन सी टू हमको थ्री और सिक्स गिवन है, तो Q one by three plus one by six is equal to six. तो इससे हमारा क्यू क्या आ गया, आ गया ट्वेल्व माइक्रोकूलम। तो अब हमको क्यू टू आया तो इसका मतलब क्यू वन और क्यू टू भी ट्वेल्व माइक्रोकूलम आए। अब क्यू वन क्यू टू आए तो फिर हम वी वन वी टू भी बता सकते हैं। वी वन क्या हुआ, Q one by C one, तो इसका मतलब वी वन हुआ ट्वेल्व बाय थ्री फोर वोल्ट्स, और वी टू, वी टू हुआ हमारा Q two by C two, Q two है हमारा ट्वेल्व और सी टू है हमारा सिक्स, तो हुआ टू वोल्ट्स। ठीक है, तो अब हमने सेकंड पार्ट भी पूरा कर दिया, हर का हर किसी पे हमने चार्ज बता दिया और हर किसी पे हमने वोल्टेज बता दिया। अब हमें थर्ड पार्ट पे, थर्ड पार्ट है find the energy stored in the system of capacitors and total energy stored in the system of capacitors. तो एनर्जी क्या होती है capacitor में, हाफ सी वी स्क्वायर।
अब तो u1 होगा half C one V one square, U two होगा half C two V two square और यू थ्री होगा half C three V three square. अब सी वन क्या है? सी वन हमको पता है थ्री माइक्रोफैरेड और सी टू है सिक्स माइक्रोफैरेड और सी थ्री है फोर माइक्रोफैरेड। तो हमने सी वन लिया थ्री इंटू वी वन हमने फाइंड किया था फोर इंटू फोर हुआ, तो ये क्या आया ट्वेंटी फोर माइक्रोजूल आया हमारा यू वन. अब यू टू क्या हुआ, half C two, C two है सिक्स और वी टू है टू, तो ये आएगा हमारा ट्वेल्व माइक्रोजूल यू टू। अब यू थ्रू है हाफ, सी थ्री की वैल्यू क्या है फोर और वी थ्री की वैल्यू है सिक्स, तो ये हुआ थर्टी सिक्स इंटू टू जो कि होता है सेवेंटी टू माइक्रोजूल आया यू थ्री। अब हमें बताना है टोटल एनर्जी भी बतानी है हमें पूरे सिस्टम की, तो फिर वो तो होगी सिंपल है U one plus U two plus U three, जो हुई twenty four plus twelve plus seventy two, तो ये आई वन ज़ीरो एट माइक्रोजूल। इसको हम ऐसे भी निकाल सकते हैं U T half C equivalent और ई एम एफ का स्क्वायर लेके हम वो करेंगे तब भी हमारा answer one sorry one zero eight microjoule ही आएगा। तो ये हुआ हमारा ये क्वेश्चन पूरा सॉल्व।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।